आप देख रहे हैं आजाद सिपाही नमस्कार आजाद सिपाही के टॉप फाइड में आपका स्वागत है मैं हूँ राहूत सिख जारकन की पाच बड़ी खबरों के साथ टॉप वन चुम्मन प्रत्योगिता पर रगवर्दास ने जामूमों पर किया बड़ा हमला कहा आदिवासी संस्कृती को नश्ट करने का प्रयास जनता माफ नहीं करेगी टॉप टू राची के कुक्यात अपरादी बबलू सिर्वास्तव की दुंका के सेंटरल जेल में मौल टॉप थ्री कुक्यात अपरादी गिरो जार्खन क्रांतिकारी संगठन के सुप्रीमों जितेंद्र नायक ने किया सरेंडर टॉप पॉर बढ़का गाउं गोली कांड के पुर्व मंत्री योगेंद्र साव और विधायक निर्मला देवी को सुप्रीम कोट से मिली जमानत टॉप पॉर बीमार पुर्व लोहर्दगा विधायक कमल किसोर भगत कुवाश दिल्ली से राची लाया गया अब खबर विस्तार से मुख्य मंत्री रगवर दास ने सुक्रुवार को चुमबन प्रतियोगिता को लेकर विधान सबा में पहली बार चुप्पी तोड़ी जामुमों पर बड़ा हमला करते हुए कहा कि आदिवासी मूलवासी के नाम पर राजनिती करने वाले संस्कृती को नष्ट करने का प्रयास कर रहे हैं जामुमो आदिवासी मूलवासी संस्कृति की बात करता है लेकिन वहीं दूसरी तरफ चुमबन प्रत्योगिता का आयूजन कर आदिवासी और मूलवासीों की संस्कृति को खत्म करना चाता है राची का कुख्यात अपराधी बबलू सिर्वास्तों की दुमका के सेंटरल जेल में मौत हो गई बबलू ने कुख्यात अपराधी अनिल्द शर्मा के साथ मिलकर राची जेल के अंदर कुख्यात अपराधी भोमा सिंखी अत्या की थी इसी मामले में उम्रकैत की सजा काट रहा था बबलू ने हटिया छेट के अपराधी असोक पांडे समित कई अपराधियों को मौत के गाट उतारा था उसके मुँ से जाग निकलता देख कर प्रसासन ने उसे जेल हस्पताल में भरती कराया अपराधिक गिरो जारकन क्रांतिकारी संगठन के सुप्रिमो जितेंदर नायक ने आज राची के SSP कुलदीब दिवेदी के सामने देशी राइपल और चार जिंदा गोलियों के साथ सरिंडर कर दिया जितेंदर नायक पहले PLFI का सक्रिय उगरवादी था 35 वर्ष का यह अपराधी राची के लाकूं का रहने वाला है इस पर राची, गुमला और सिम्डेगा तदक खूटी में कई हत्या डेकैती, लूर एवं रंधारी के मामले दर्ज है 2007 में इसने PLFI से अलग होकर अपना अलग संगठन बना लिया था जितेंदर नायक पर विभेंजिलो के कई थानों में 25 मामले दर्ज है बढ़का गाउं गोली कांड में पुर्वमंत्री योगेंद्र साव और विधायत निर्मला देवी को सुप्रीम कोट ने जमानत दे दिया दोनों को बढ़का गाउं में 1 अक्टूबर 2016 को हुए गोली कांड में जमानत मिल दी है इस घटना में पुलिस की गोली से 4 ग्रामिन मारे गये थे SSP अभ्यान समेथ कई पुलिस कर्मियों को चोटे आई थी इस घटना को लेकर बढ़का गाउं थानक में कांड संक्या 228 बटे 2016 दर्ज है बिमार चल रहे पुर्वलोहर्दगा विधायक कमल किसोर भगत को आज दिल्ली से राची लाया गया उन्हें इलाज के लिए एम्स में भरती कराया गया था इधर कमल किसोर भगत से मिलने पहुचे उनके माता पिता ने कहा कि देश की अजादी के लिए लड़े लालू टाना भगत के परपोता एवं जारखन आंदोलनकारी मेरे पुत्र को आज बिमारी की हालत में भूका प्यासा राची लाया गया है ये राज हित में नहीं है मेरे पुत्र को आदिवासी होने की ये सजा मिली है मालूम हो कि कमल किसोर भगत को हत्या के मामले में दोसी करार दिया गया है इसके कारण भी उसे विधाई की तक गवानी पड़ी है टॉप वाइम में इतना ही आप इंतिजार करिए आजाद सिपाही के खबर विशेष का राकेस सिंग के साथ धन्यवाद